नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कोविड-19 सेकेंडरी इन्फेक्शन वाले आधे से ज्यादा मरीजों की हो रही है मौत, ICMR रिपोर्ट का दावा। मूछें रखने पर अहमदाबाद में दलित युवक को पीटा गया। हमारी तीसरी खबर में हम बात करेंगे अमेरिका की, जहाँ पर साम्राज्यवाद विरोधियों ने चीन को निशाना बना रहे सीनेट बिल का विरोध किया। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 1.86 लाख नए मामले, 3660 मरीजों की मौत। ICMR की रिसर्च में एक चौंकाने वाला परिणाम सामने आया है। रिसर्च के मुताबिक कोरोना संक्रमण के दौरान या इलाज के बाद यदि व्यक्ति को अन्य संक्रमण हो जाता है तो उनमें से आधे की मौत हो जाती है। ICMR ने 10 अस्पतालों के अध्ययन में पाया कि कोरोना रोगी जिन्हें अन्य संक्रमण हो गया है उनमें से छप्पन दशमलव सात प्रतिशत की मौत हो गई है। स्टडी कहती है कि जरूरत से ज्यादा एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल और सुपर बग भारत में कोविड-19 महामारी के संकट को और बढ़ा दिया है। बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, पैरासाइट इत्यादि सूक्ष्म जीवों को कहते हैं जिनसे न्यूमोनिया, यूटीआई, स्किन डिजीज आदि बीमारी होते हैं। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद की एक रिसर्च में यह बात सामने आई है। टीओआई में छपी खबर के मुताबिक इस रिसर्च में 10 अस्पतालों में कोरोना से मरने वाले रोगियों पर परीक्षण किया गया, जिनमें जिसमें मुंबई के सायन और हिंदुजा अस्पताल भी शामिल हैं। अध्ययन बेहद चौंकाने वाला था। अध्ययन के मुताबिक कोरोना से संक्रमित वह व्यक्ति जो सेकेंडरी बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन से पीड़ित थे, उनमें से आधे व्यक्तियों की मौत हो गई है। सेकेंडरी बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन का मतलब कोरोना के दौरान या इलाज के बाद व्यक्ति में बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन का हो गया हो। अहमदाबाद जिले में विरमगांव तालुका के काकथल गाँव में रहने वाले 22 वर्षीय दलित युवक सुरेश वाघेला को 23 मई की रात को खाना खाते वक्त अचानक एक फोन आया। फोन करने वाले ने बताया कि वह धामाबाई बोल रहा है और वह युवक वाघेला से जानना चाह रहा था कि उसने मूछें क्यों रखी है। फोन बंद करने के बाद चंद मिनटों में ही धामाबाई समेत 9 लोग युवक वाघेला के घर पहुँच गए और उस पर हमला कर दिया। सुरेश वाघेला ने बताया कि रात के लगभग 10 बज रहे थे और खाना खाने के बाद माता-पिता भी सो रहे थे। सबसे पहले मुझे धामाबाई का फोन आया था, जिसमें मुझसे पूछा कि मैंने मूछें क्यों रखी हैं और इस जुर्रत के लिए उसने मुझे पीटने की भी धमकी दी, लेकिन मैंने फोन काट दिया और सो गया। कुछ ही मिनटों में दरवाजे पर दस्तक हुई और पाया कि धामा भाई सहित 9 लोग डंडे और लोहे की छड़े हाथ में लिए खड़े हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझे जाति सूचक गालियां दी और फिर मुझे लाठी और डंडों से पीटने लगे। मुझे प्राथमिक उपचार केंद्र ले जाया गया और फिर अस्पताल में भर्ती करा दिया गया।
संयुक्त राज्य अमेरिका की सीनेट ने चीन पर लक्षित व्यापक व्यापार और प्रौद्योगिक बिलों को उन्नत किया है, क्योंकि अमेरिका अधिक आक्रामक आक्रामक विदेश नीति के साथ आगे बढ़ता है। गुरुवार यानी 27 मई को United States Innovation and Competition Act यानी यूएसआईसीए पर बहस के लिए तिरसठ से 30, माफ कीजिएगा, अड़सठ से 30 वोट के साथ मतदान किया। द्विदलीय समर्थन 60 वोट की सीमा को पार करने के बाद बिल के खिलाफ फिलीबस्टर के किसी भी प्रयास को उलट देगा। 800 पृष्ठ से अधिक का ड्राफ्ट बिल जो 250 बिलियन अमेरिकी डॉलर के वित्त पोषण को मंजूरी देगा, में मूल रूप से दक्षिणपंथी रिपब्लिकन पार्टी के सीनेटरों द्वारा प्रस्तावित बिलों का ढेर शामिल है, जिसे बड़े बिल में संशोधन के रूप में जोड़ा गया। डेमोक्रेटिक सीनेटरों के 50 वोटों के अलावा 50 रिपब्लिकन सीनेटरों में से 18 ने बिल पर बहस को बंद करने का समर्थन दिया है। सामाजिक आंदोलनों और साम्राज्यवाद विरोधियों ने तर्क दिया है कि बिल अमेरिका में एशियाई विरोधी नस्लवाद को बढ़ा सकता है, जो कि पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के चीन के प्रति आक्रामकता के बाद से बढ़ रहा है। साम्राज्यवाद विरोधी वकालत करने वाले समूह कोड पिंक ने लोगों से रणनीतिक प्रतिस्पर्धा अधिनियम को अस्वीकार करने के लिए अपने संबंधित सीनेटरों पर दबाव डालने का आह्वान किया है। यह तर्क देते हुए कहा कि यह चीन के प्रति अमेरिकी आक्रामकता को बढ़ाने के लिए सैन्य धन में वृद्धि करेगा और घर पर एशियाई और एशियाई अमेरिकियों को खतरे में डालेगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 28 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के एक लाख छियासी हजार तीन सौ चौसठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 3,660 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित दो लाख उनसठ हजार चार सौ उनसठ मरीजों को ठीक किया गया है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ पचहत्तर लाख पचपन हजार चार सौ संतावन हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख अठारह हजार आठ सौ पंचानवे लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित नब्बे दशमलव तीन तीन फीसदी यानी दो करोड़ अड़तालीस लाख तिरानवे हजार चार सौ दस मरीजों को ठीक किया गया है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर आठ दशमलव पाँच शून्य फीसदी यानी तेईस लाख तिरालीस हजार एक सौ बावन हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बीस करोड़ संतावन लाख बीस हजार छह सौ साठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से उनतीस लाख उन्नीस हजार छह सौ निन्यानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।